आदाब, नमस्कार। मैं नुपुर तिवारी आप सभी का इस्तकबाल करती हूँ। आज गुफ्तगू में हमारे साथ मौजूद हैं मुल्क की जानी मानी ओडिसी नृत्यांगना पद्मश्री गीता महालिक जी।
गीता महालिक क्लासिकल डांस का एक जगमगाता सितारा हैं। महज सात या आठ साल की उम्र से ही इन्होंने ओडिसी डांस सीखना शुरू किया और इसमें महारत हासिल की। कड़ी मेहनत और जद्दोजहद से इन्होंने वो मकाम हासिल किया जो बहुत कम लोगों को नसीब होता है और इनकी इसी सच्ची लगन का नजराना रहे बेशुमार एजाज़ात और इनामात, जिसमें पद्मश्री काबिल ज़िक्र है। नृत्य और अदाकारी का बेजोड़ संगम गीता महालिक मुल्क के साथ ही दुनिया भर में अपने फन का मुजाहरा कर चुकी हैं। यही नहीं, अपनी संस्था गीता उपासना के जरिए ये कला और संस्कृति को पूरी दुनिया में फैलाने के साथ ही मुल्क में ओडिसी डांस के नए मुस्तकबिल तैयार करने में पूरी शिद्दत के साथ जुटी हुई हैं। आज गीता महालिक दुनिया भर में काबिल नृत्यांगना के साथ ही एक अदाकारा, कोरियोग्राफर और गुरु के तौर पर जानी और पहचानी जाती हैं, जो इनकी मकबूलियत की कहानी बयान करता है।
गीता जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
गीता जी, अभी के समय में कोविड के समय में हालात अच्छे नहीं हैं, दुनिया भर में काफ़ी मुश्किलात आ रही हैं। कला के क्षेत्र में आपका क्या रिएक्शन है? अभी के समय में आप क्या फेस कर रही हैं?
देखिए, ये कोविड की वजह से तो सब क्षेत्र में काफ़ी डिफ़िकल्टीज आया है। कई लोग का मौत हो गया है, कई लोग जॉबलेस हो गए हैं, लेकिन कला की जगत में भी काफ़ी नुकसान हुआ है। जिन कलाकारों ने कलाकारों के लिए ये कला जो है वो लिविंग है, ब्रेड एंड बटर है, उनके लिए बहुत कठिन समय है, क्योंकि प्रोग्राम सारे बंद है, सारे ऑडिटोरियम बंद है, तो प्रोग्राम हो ही नहीं रहा है। तो प्रोग्राम जब नहीं होता है तो उनका फाइनेंशियली कंडीशन भी बहुत ही मतलब डाउन हो जाता है।
जी जी।
और ज़्यादातर जैसे विलेज में कई कलाकार हैं, सिर्फ नृत्य और संगीत की जगत में नहीं है, जैसे हैंडीक्राफ्ट में है और दूसरे दूसरे जैसे वीवर्स है, सबके लिए ये जो समय जो है बहुत कठिन है, उनके लिए कोई पैसा नहीं है।
जी।
एंड you won't believe, कई कलाकार मैं जानती हूँ जिनको उन्होंने अभी प्रोग्राम नहीं हो रहा है तो उन्होंने दूसरे जॉब ले लिया है and they are not qualified for a greater higher job. तो जो भी छोटा मोटा जो भी काम मिलता है वो उन्होंने वो कर रहे हैं, तो क्या कर सकते हैं।
जी जी।
तो हमारे लिए तो ये बहुत, हालांकि हम सब ने मिलकर प्रधानमंत्री जी को हमने लिखा था, चिट्ठी लिखे थे कि आप कलाकारों के लिए थोड़ा सा कुछ मदद करिए, और सरकार ने कुछ मदद किए भी है, जैसे जोनल कल्चरल सेंटर की ओर से जो कलाकार ज़्यादा मतलब फाइनेंशियली पुअर है उनको थोड़ा बहुत मदद किए हैं।
गीता महालिक एक काफ़ी नामी गिरामी नाम है और इसे सिर्फ हमारे मुल्क में नहीं दुनिया में भी इनको काफ़ी जाना जाता है, सराहा जाता है। इस सारे सफ़र की शुरुआत आपने कैसे की?
देखिए, बचपन से मेरे मुझे नृत्य के लिए बहुत रुचि थी और डांस सीखने के लिए बहुत मन था। छोटेपन से, कोई छः सात साल उसी समय उम्र में तो मैंने डांस सीखा और उसी समय मेरी लेट गुरु श्री देवप्रसाद दास जी ने मेरे घर पर आते थे, क्योंकि उस समय कोई इंस्टीट्यूट इतना नहीं था, तो घर पर भी गुरुजी हमारे आ जाते थे और गुरु शिष्य परंपरा के हिसाब से मुझे वो डांस सिखाते थे।
जी।
तो उसी समय मैंने डांस शुरुआत की मेरी, और लेकिन स्ट्रगल तो काफ़ी मेरे को करना पड़ा। इन द सेंस हम लोग छः बहन हैं और तीन भाई हैं, और मेरे पिताजी को इतना पसंद नहीं था कि मैं आ, मतलब पढ़ाई में ज़्यादा ध्यान नहीं दे के डांस में ज़्यादा ध्यान दे रही हूँ, तो उनके लिए उनको थोड़ा सा वो था। वो कहते थे कि ठीक है तुम लोग डांस करो, संगीत सीखो, जो भी कुछ करो, लेकिन पढ़ाई सबसे आगे रखना है। पढ़ने का बाद then उन जब समय में ये होता था कि जो जिस लड़कियां सब डांस सीखते थे खास करके, तो वो कहते थे कि अरे ये सब लड़कों के साथ मिलते जुलते हैं, इनके कैरेक्टर भी अच्छा नहीं होगा और इनको अच्छा वर भी नहीं मिलेगा। तो वही होता था कि पढ़ाई कर लो, उसके बाद अच्छा लड़का देखा और शादी कर दिए, और कहते हैं कि शादी के बाद आप जो मर्जी वही करो, लेकिन शादी के बाद जब हम शुरू करेंगे उस समय that would be too late for us. But बाद में उनका फिर चेंज हो गया, उनका जो एटीट्यूड जो चेंज हो गया, काफ़ी मैंने आ, किया है। उसके बाद मेरी शादी भी हो गई कॉलेज के बाद, हम मैं देते रही प्रोग्राम। Then then हम दिल्ली आए, दिल्ली आके फिर गुरु मायाधर राउत जी से हमने सीखा, पद्मश्री गुरु मायाधर राउत जी ने। तो उनके पास मैं छः सात साल सीखी और प्रोग्राम देते रही। और इसके लिए तो काफ़ी मतलब शादी हो, होने के बाद then obligation होता है uh, अपना घर के लिए, अपने हस्बैंड के लिए। My husband was a bureaucrat, तो उनके लिए भी काफ़ी मतलब ऑब्लिगेशन रहता है बच्चों के लिए और uh, सबके लिए करके फिर सारे बैलेंस करके और डांस करना, तो वो थोड़ा सा मुश्किल तो था। लेकिन जैसे कहते हैं ना, when there is a will there is a way, तो मेरा पैशन था डांस के लिए, मैं सब कुछ करके सारा बैलेंस करके भी आगे बढ़ी, कोशिश करी आगे बढ़ने के लिए।
जी जी। गीता जी, इस मुकाम पर पहुंचकर और इतना नाम शोहरत पा करके कुछ नाम आप बताइए जिनको आज आप याद करना चाहती हैं।
आ, याद तो बहुत जनों को करना चाहती हूँ, जैसे मेरी माँ, मेरी बाबा, उन्होंने भी मेरे को आगे बढ़ने के लिए काफ़ी सपोर्ट किए हैं। और आ, मेरी गुरुजी, लेट गुरु श्री देवप्रसाद दास जी, then Padmashri Guru Mayadhar Raut ji अभी भी है, वो उन दिनों में भारतीय कला केंद्र में थे, उन्होंने सिखाते थे और मैं भारतीय कला केंद्र जाती थी। अभी उनकी आशीर्वाद मेरे ऊपर है, तो उनको तो मैं प्रणाम करती हूँ। उसके बाद मेरी शादी के बाद I give full credit to my husband. He was a great supporter, he was a you know pillar of strength to me. उन्होंने मुझे काफ़ी सपोर्ट किया। तो बच्चे हो गए, घर संसार है और उसके साथ जब हाउसवाइफ जब किसी चीज़ करने के लिए चाहेंगे तो उसके लिए सपोर्ट तो ज़रूरी होता है, स्पेशली हस्बैंड का सपोर्ट तो ज़रूरी होता है। तो उन्होंने काफ़ी सपोर्ट किया। मुझे याद है मैं एटी फोर में मुझे आई सी सी आर भेजा था अब्रॉड। काफ़ी मैंने टूर किया था, अफ्रीका से शुरू करके Europe, you know thirteen fourteen countries in Africa, Spain, Portugal, Greece, सारे मैंने किया। थ्री मंथ्स थ्री मंथ्स तब मेरे बच्चे छोटे थे, स्कूल में पढ़ रहे थे, but he managed you know सबको संभाल के उनके क्या, तो उनको तो मैं बहुत uh, याद करती हूँ, सपोर्ट किए उन्होंने काफ़ी। उसके अलावा अभी भी मेरे घर में मैं जब उड़ीसा में जाती हूँ, मेरे भाई बहन उन लोग भी काफ़ी सपोर्ट करते हैं, क्योंकि मेरा जब डांस ड्रामा मैं करती हूँ तो मैं उड़ीसा जाती हूँ उसका रिकॉर्डिंग के लिए, क्योंकि सारे वहाँ पे गुरुस्थानीय जो है पखावज, वोकलिस्ट सब होते हैं। I get genuine and experienced musicians, तो मैं वहाँ जाती हूँ। तो जाती हूँ तो सबको मैं तंग करती हूँ सभी, लेकिन सपोर्ट मेरा बहुत करते हैं, सबके लिए मैं शुक्रगुजार हूँ।
आपको मास्टर ऑफ एक्सप्रेशन कहा जाता है, जो भाव होते हैं उसके बारे में, तो कुछ भाव भंगिमा आप हमारे दर्शकों को भी दिखाएं।
तो अभिनय ये होता है कि जैसे हम एक संगीत हम लेते हैं और संगीत के साथ साथ हम अभिनय करते हैं। जो अभिनय करते हैं वो मुद्राएं के द्वारा हम भाव प्रकाश करते हैं। जैसे काफ़ी हम उसी को डिटेल में ज, मैं जाना नहीं चाहती हूँ, लेकिन जैसे आंगिक अभिनय होता है, देन सात्विक अभिनय होता है, आहार्य होता है, तो ये सब चीज़ें हमारे हस्तमुद्रा के द्वारा भी हम अभिनय, जैसे हम पंछी दिखाना चाहेंगे तो कैसे दिखाएंगे डांस में, तो वो हस्तमुद्रा जो है और इस तरह हम ये दिखाएंगे, पंछी दिखाएंगे, कोयल दिखाएंगे तो ऐसे करके कोयल दिखाएंगे, ये पेड़ हो गया है। तो इस तरह हमने जो हस्त मुद्राएं हैं, एक हस्त असंयुक्त हस्त मुद्रा है, दोनों हाथ के जो मुद्राएं हैं उसको कहते हैं संयुक्त हस्त मुद्रा। उसके द्वारा हम हम जो उसके जो संगीत के जो वर्ड्स के जो अर्थ है उसी को हम उसको डिपिक्ट करते दिखाते हैं। उसके बाद जो भाव है, तो उसी समय मैं जब स्टेज में होती हूँ तो सोच लीजिए मैं राधा की एक मैं कर रही हूँ, राधा की गीत गोविंद कर रही हूँ या उड़िया गाना मैं कर रही हूँ, तो उसी समय मैं फिर जो अभिनय जो होता है उसकी जो संगीत के अर्थ को मैं पहले समझती हूँ, समझने के बाद मैं महसूस करती हूँ, दिल में महसूस करती हूँ। उसके बाद जो एक्सप्रेशन चेहरा पे जो आ जाता है वो तो उसको कहते हैं सात्विक अभिनय। One should not act in it should come natural to our face. जैसे मैंने आपको एक उदाहरण देती हूँ, एक उड़िया गाना है, काली जाहा कले सखी नागर राज कहिबाकू बड़ लाज। मतलब ये है कि राधा जमुना में स्नान कर रही थी, स्नान कर रही थी, स्नान के समय कदम वृक्ष के पीछे छुपकर कृष्ण जी उसको निहारते थे। तो राधा कहती है, हे सखी, कृष्ण जी मुझे कल जो किया तो मुझे बहुत लज्जा आई और उन्होंने कदम वृक्ष की पीछे छुपकर मुझे निहारते थे मैं स्नान करते समय, और अभी भी इसको बोलने के लिए मुझे लज्जा आती है। तो ये जो है, तो अभिनय में हम हाथ में भी दिखा, हस्तमुद्रा के द्वारा भी दिखाते, ज़्यादातर हम आइज जो है, आंखें की जो है उसको, और भाव जो है। एक अभिनय जैसे गीत गोविंद है, यामी है कमिह शरणम, राधा आ, आ, अपेक्षा में थी कृष्ण जी की, प्रसरति शशधर बिंबे विहित विलंबे च माधवे विधुरा। मतलब राधा जो है वो It is moonlit night and she is waiting for Krishna to come, but he doesn't come. तो now she is really sad and despair. वो कहती है सखी से, हो सखी अभी मैं कहाँ जाऊंगी, यामी है कमिया शरणम, किसके शरण में आऊँ। तो ये जो सारा है इसको करते वक्त भी, जैसे मैंने वृंदावन में ये किया था, वाराणसी में किया था, तो उसी समय क्या होता है ना, मुझे लगता है कि मैं मैं ही राधा हूँ और मैं सचमुच का कृष्ण जी की अपेक्षा में मैं हूँ। तो उसी के साथ ना चाहती हूँ मैं डूब जाने के लिए, नहीं चाहती हूँ मतलब ऑटोमेटिकली हो ही जाता है। तो अभिनय जब मुझे अच्छा लगता है तो I can you know relate to the audience. वो जरा वाइब जो होता है, वो vibe, if it is a सात्विक अभिनय, तो वो ऑटोमेटिकली जो वाइब्स है वो ऑडियंस को चले जाते।
गीता जी, आपने इस मुल्क में और दूसरे देशों में भी काफ़ी सारे समारोह में शिरकत की है और काफ़ी विदेशों में भी परफॉर्मेंस की है।
हाँ जी।
इसके बारे में आप हमें कुछ बताएं।
इंडिया में जो है, हमारे देश में जो है, सभी समझते हैं, तभी भी हम थोड़ा समझा भी देते हैं, from the expression, from the अभिनय उन लोग समझ जाते हैं। जैसे हम विदेश में जाते हैं, काफ़ी देश विदेश में मैं गई हूँ, almost half of the world में भी <laughs> जहाँ पर भी गई हूँ, तो वहाँ पर थोड़ा सा लगता है हमको कि आ, हम जो कर रहे हैं वो लोग समझ पाएंगे कि नहीं पाएंगे।
जी जी।
तो ये चीज़ भी हमें थोड़ा सा दिमाग में रखना चाहते हैं। तो उसी में हम आ, आ, जैसे प्योर डांस भी करते हैं और अभिनय भी करते हैं। प्योर डांस में भी हर टाइम उन लोग एंजॉय करते हैं, क्योंकि प्योर डांस में थोड़ा हस्त जो है बॉडी मूवमेंट ये वगैरह होता है, तो ताल वगैरह होता है, रिदम, तो वो एंजॉय करते हैं। Then अभिनय तो कई समय लगता है कि मैंने जैसे जर्मनी में गई थी तो मुझे लगा कि यहाँ पर अभिनय मैं करूँगी तो उनको पसंद आएगा कि नहीं आएगा, समझ पाएंगे कि नहीं पाएंगे। लेकिन वहाँ पर भी संस्कृत स्कॉलर होते हैं और उन लोग समझ जाते हैं, अच्छा था, एंड they demanded कि एक और अभिनय करिए। तो काफ़ी मतलब अच्छा मुझे रिस्पॉन्स मिलता है सब जगह में। अफ्रीका में गई थी तो अफ्रीका में एक स्टेडियम में एक बार हुआ था मेरा प्रोग्राम ग्रुप के साथ, और उन्होंने फिर वो डिमांड आया कि आप राज कपूर और वैजयंती माला की जो डांस है वो करिए, हिंदी मूवी के डांस करिए। हमने उनको कहा भैया देखिए हम तो हिंदी मूवी नहीं, की डांस नहीं कर पाएंगे, हम तो शास्त्रीय नृत्य कर रहे हैं। बट they enjoyed. ज़्यादातर रिदम जो है ना, अफ्रीका में रिदम ज़्यादा उनको ये देते हैं, उनका ड्रम ये वगैरह जो बजाते हैं, तो उसमें हमारे जो नृत्य है, जो नृत्य जो है प्योर डांस है, उसको काफ़ी उन्होंने पसंद किया है।
सब जगह में पसंद करते हैं, काफ़ी अच्छा होता है। इवन पूछते हैं कि छोटे-छोटे चीज़ें पूछते हैं ऑडियंस से कि आपने इस तरह मेकअप क्यों किया है, आपने इतना काजल क्यों लगाया, इधर बिंदी हमने उड़ीसी में रेड बिंदी लगा के उसमें ऐसे वाइट का डॉट डॉट लगाते हैं, नहीं तो सूर्य का जैसे वो करते हैं, तो वो अलता किस लिए लगाया, ये कस्ट्यूम क्यों है, why are you not wearing the gold jewellery, because in Odissi में हम सिल्वर ज्वेलरी पहनते हैं। छोटे छोटे बात वो पूछते हैं, जानने के लिए कोशिश करते हैं। मैंने काफ़ी लेक्चर डेमोन्स्ट्रेशन भी दिया बाहर अब्रॉड में, स्पिक माके के और से भी, ऐसे भी। तो वहाँ पर फिर मैं थोड़ा सा समझाती हूँ, बोलती हूँ कि इसको ये ऐसे है, ये इसीलिए कस्टम के बारे में, हमारे डिफरेंट शास्त्रीय नृत्य के बारे में, तो they really enjoy.
Geeta ji, आपने काफ़ी नृत्य नाटकों की कोरियोग्राफी भी की है, जिसे काफ़ी सराहा गया है। इसके बारे में हमें कुछ बताएँ।
देखिए, जब हम आ, आ, सोलो करते हैं तो सोलो की तो अलग बात होती है, लेकिन जब हम ग्रुप में करते हैं तो ग्रुप के जो कोरियोग्राफी वो काफ़ी फ़र्क होता है। कई चीज़ें हमको ध्यान देना पड़ता है, जैसे कि ग्रुप के कैरेक्टर कितने हैं, उसके हिसाब से स्टेज कितना है, कितना बड़ा स्टेज है और कौन सा कैरेक्टर किस साइड से आएंगे, एंटर करेंगे, किस किस साइड में उनको एग्जिट करना है, ये सारे को हम ध्यान देना पड़ता है। एनीवे ये तो सारे सभी नृत्यांगना जानते हैं। आ, मैंने काफ़ी डांस ड्रामा मैंने किया, आ, जैसे कृष्णा विलास, लावण्यवती, द्रौपदी अंतिम प्रश्न, देन उर्वशी मैंने की, देन विष्णुपद रसामृत, और फिलहाल अभी लेटेस्ट जो हमने लास्ट किया था वो अग्नि। तो ये सारे जो डांस ड्रामा जो है तो काफ़ी भगवान की दया से सबको पसंद आया है। और जैसे मैं अग्नि के बारे में मैं बोलूँगी, अभी मैंने लॉकडाउन से पहले मैंने किया था, उसके बाद तो लॉकडाउन हो गया, कोई ना सोलो है ना डांस ड्रामा है, कुछ नहीं। तो अग्नि मैंने की थी स्टैन ऑडिटोरियम हैबिटेट सेंटर में। तो अग्नि अग्नि ये है कि पंचभूत जो होता है उसमें से अग्नि एक है, लेकिन उसको मैंने थोड़ा सा अलग एंगल देकर मैंने कोरियोग्राफी की उसका कंसेप्ट को। जैसे हमने अग्नि का जैसे क्रोधाग्नि, जब हम क्रोध हो जाते हैं तो उसको वो जो अग्नि, क्रोधाग्नि जो होता है, क्रोधाग्नि, देन डिफरेंट पार्ट मैंने किया, देन कामाग्नि, काम, काम से कामाग्नि, क्रोधाग्नि, देन ज्ञानाग्नि, जैसे ज्ञान जब भी अर्पित होता है, जैसे बुद्ध, गौतम बुद्ध की, देन प्रेमाग्नि, भक्ति प्रेम जो प्रेमाग्नि, और कालाग्नि और चिताग्नि, ऐसे डिफरेंट हमने करके और आ, हर आ, जो है जैसे कामाग्नि है, मैंने मेनका और विश्वामित्र का वो एपिसोड जो है उपनिषद और वेद से एक एक स्टोरी लेके उसको फिर मैंने उसको कोरियोग्राफी किया। दे कामाग्नि जैसे विश्वामित्र और मेनका की है कामा। प्रेमाग्नि, प्रेम और काम डिफरेंट है। प्रेमाग्नि है मीरा, मीरा की जो कृष्ण के लिए जो भक्ति है वो भक्ति प्रेम है, उसको मैंने दिया। ज्ञानाग्नि गौतम बुद्ध का मैंने एपिसोड दिया गौतम बुद्ध का। और क्रोधाग्नि, क्रोधाग्नि मैंने आप जानते होंगे मदन भस्म, शिव जी तपस्या में बैठे थे, कैसे उन्होंने मदन को भस्म किया और उनका जो त्रिनयना है वो निकल के उनको भस्म कर दिया, वो है क्रोधाग्नि। लास्ट में है कालाग्नि और चिताग्नि। जो होता है इसका मतलब जो जन्म होते हैं उसका मृत्यु जो है अनिर्वाच्य है। जो एक पौधा एक होता है वो फिर पेड़ बन के फिर पत्ते झड़ जाते हैं, फिर नए नए पत्ते फिर उभरते हैं। तो ये सारा जो है काल, जब लास्ट में काल आता है तो काल सबको ध्वंस कर देता है। आ, उसके बाद जो चिताग्नि है, जैसे मृत्यु होता है, जन्म होता है, उसके बाद मृत्यु होता है, उसको हम चिताग्नि के ऊपर रखते हैं। जो चिताग्नि जो है वो है परम सत्य है, राम नाम सत्य है, नाम सत्य है और ये जो है परम सत्य है। तो उसी में लास्ट में मैंने वो चिताग्नि का देखा, एक ये सब लेके जाते हैं और ये बोलते हैं राम नाम सत्य है, हरि नाम सत्य है, नाम सत्य है, परम सत्य है। तो ये थोड़ा सा कंसेप्ट जो है, हालांकि ये चीज़ एक ही चीज़ है लेकिन थोड़ा सा उसको एंगल मैंने चेंज करके किया था, तो सबको बहुत ही अच्छा लगा। ऐसे भी विष्णु पद रसामृत मैंने जो किया भगवान विष्णु के बारे में, भगवान विष्णु को जो पूजन करते हैं उनका मोक्ष प्राप्त होता है। तो मैंने वो जो वामन अवतार का दश अवतार जो उन्होंने लिया था विष्णु, तो उनकी वामन अवतार में कैसे बलि को, बलि बड़ा अत्याचारी था राजा, तो उनको कैसे उन्होंने मोक्ष प्राप्त किया, पैर में उसको कुचल दिया रसातल को, वो दिखाया एक एपिसोड में। दूसरे एपिसोड में मैंने दिखाया अहल्या, अहल्या के जैसे राम अवतार में आया, अहल्या के जो पत्थर हो गई थी वो पत्थर में जैसे राम जी के पाद पद्म हुआ, उनको टच किया जैसे, उन्होंने फिर पुनर्जन्म हो गई अहल्या। उसी तरह मैंने थोड़ा सा अलग अलग एपिसोड ला के उसको थोड़ा सा कोशिश करी थोड़ा अलग ये करने के लिए। और जब भी हम, मैं जब डांस ड्रामा कोई भी करती हूँ, कोरियोग्राफी कुछ भी डांस ड्रामा हो, सोलो है, तो मुझे लगता है कि जैसे माँ एक बच्चा को जन्म देती है, उसको पालते लालते फिर बड़े हो जाती है, फिर उसी तरह जब बड़े हो जाते हैं फिर वो उसको देख के जैसे माँ को जैसे इतना संतुष्ट होता है, उसी तरह मेरे घर में हर कलाकार को ऐसे लगता होगा, एक कोरियोग्राफी करने के बाद उसको लगता है कि अभी हमारा कुछ हुआ है, बच्चा पैदा हुआ है, उसको फिर हमें और आगे भी उसको इम्प्रूव करना है, उसी तरह।
बहुत खूब।
गीता जी, आपने एक संस्था की शुरुआत की है, गीता उपासना।
हाँ जी, आ, क्योंकि मेरी उपासना ये है इसलिए नाम उसका वैसे दिया है। बच्चों को, छोटे बच्चों को, मतलब बड़े भी हैं छोटे हैं, सबको मैं वहाँ पे ट्रेनिंग देती हूँ, टीचर्स भी है। और <clears throat> देखिए जो बच्चे आज है कल वो है, they are the future dancer of the country, future artist of the country, they are the pride of, they would be the pride of the country. तो इसीलिए वही होता है। और मैं हर चीज़ों को थोड़ा सा माइन्यूटली देखती हूँ जब मैं सिखाती हूँ, तो खाली मतलब स्टेपिंग्स सिखाने से तो नहीं होगा, उसका स्टेपिंग्स के साथ आपको जो बॉडी मूवमेंट जो है, और ओडिसी में जो है हमारी जो लालित्य है, ओडिसी और आ, हर जैसे हमारा भरतनाट्यम है, कुचिपुड़ी है, कथकली है, कथक है, सब एक दूसरे से काफ़ी फ़र्क होता है। तो उसी का जो बॉडी मूवमेंट है उसमें काफ़ी लालित्य है, त्रिभंगी है, चौक है, ये सारे का जैसे बॉडी हेड कहाँ जाएगा, त्रिभंगी जब राइट साइड में त्रिभंगी आप कर रहे हैं, राइट फुट को सामने रखो और head should be go to the left and eyes to the right. उसी तरह मतलब हर चीज़ों का छोटे छोटे चीज़ें मुझे ध्यान देना पड़ता है और बच्चे बहुत प्यार से सीखते हैं। अभी देखिए लॉकडाउन के लिए तो क्लासेस बंद है, इंस्टीट्यूट मेरा बंद है दो साल से, लेकिन ऑनलाइन क्लासेस में शुरू से शुरू कर दिया था ऑनलाइन क्लासेस, क्योंकि बच्चे को हम छोड़ देंगे तो वो तो बिल्कुल जो भी सिखाए वो भी भूल जाएंगे। और माँ बाप ने, पेरेंट्स भी मुझे सबने कहा कि नहीं आप ऑनलाइन क्लासेस करिए, क्योंकि आ, सारा दिन आ, जैसे पढ़ाई होता है आ, उनके दो बजे तक, डेढ़ बजे तक स्कूल के एकेडमिक्स चलता है ऑनलाइन क्लासेस, उसके बाद बच्चों को कुछ भी नहीं है, they cannot go to the outside also to play with their friends. तो क्या करेंगे, टीवी देख के बैठ जाते हैं, मोबाइल लेके खेलते हैं, you know games खेलते हैं। तो मैंने फिर शुरू कर दिया था आफ्टर फिफ्टीन डेज़, लास्ट जब हुआ था ट्वेंटी में, तो फिफ्टीन ट्वेंटी डेज़ के बाद मैंने ऑनलाइन शुरू कर दिया था और ऑनलाइन में बच्चे काफ़ी अच्छा सीख गए। लेकिन जो गुरु है, गुरु को बहुत उसमें संघर्ष करना पड़ता है रियली, क्योंकि हम जैसे बच्चों को लाइवली सिखाते, लाइव में सिखाते, हम उसको जाके करेक्शन कर देते हैं, हाथ को ऐसे उठा कर देते हैं, ये कटका मुख है तो कटका मुख ऐसे रखो और हंसाशय ऐसे रखो, हम करेक्शन कर देते हैं। लेकिन जब ऑनलाइन में हम क्लास करते हैं उनको सब चीज़ें सिखाना पड़ता है कि ये थंब को ऐसे रखो और थंब के साथ ये फोर फिंगर को ऐसे रखो। It is very difficult, you know the small children like पाँच छः साल के बच्चे, उनको क्या है, और ये है जो उधर से देखते हैं हम राइट करते हैं, उन लोग को दिखता है लेफ्ट, you know opposite हो जाता है ना इमेज, तो उसमें उनको काफ़ी फ़र्क पड़ जाता है। लेकिन उन्होंने काफ़ी सीखा और मैंने ऑनलाइन फेस्टिवल भी मैंने की, जैसे सरस्वती पूजा में मैंने सरस्वती के एक छोटा सा एक फेस्ट किया था बच्चों का ऑनलाइन में। Then मैंने डिफरेंट आर्टिस्ट को बुला के फ्रॉम डिफरेंट स्टेट्स उड़ीसी का एक अर्पण करके मैंने फेस्टिवल किया, सारा वर्चुअल फेस्टिवल। और बसंत उल्लास मैंने की फेस्टिवल।
काफ़ी मेरा एक मेरा भी उधर एक कलकत्ता में एक उन्होंने भी किया अलंकार फेस्टिवल में, उसमें भी हमने पार्टिसिपेट किया। कलकत्ता में दो फेस्टिवल हुआ था, एक परंपरा भी कोविड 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 एक फेस्टिवल था, उसी में भी मैंने पार्टिसिपेट किया। अभी मैं एक और वर्चुअल फेस्टिवल के लिए अभी प्लानिंग कर रही हूँ सितंबर के लिए। तो बस ऐसे ही चल रहा है। और मेरे जो रिपोर्टरी है उन, उनको लेके भी मैंने काफ़ी प्रोग्राम करती हूँ। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मुझे भेजा था 2019 में, रशिया भेजे थे फेस्टिवल ऑफ इंडिया के जो प्रोग्राम देने के लिए हमने तीन प्रोग्राम किए थे। मॉस्को में, अस्ट्रागाम में, वोल्गोग्राद में हमने किया था तीन प्रोग्राम। और मैंने रिपोर्टरी को लेके गए थे हम इलेवन ट्वेल्व मेंबर्स हम गए थे।
जी, बहुत खूब। गीता जी, आज की पीढ़ी को, आज के बच्चों को जो कामयाबी की सीढ़ी चढ़ना चाह रहे हैं, काफ़ी जद्दोजहद कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगी? कुछ पैगाम देना चाहेंगी उन्हें?
बहुत सारे बच्चे हैं हमारे देश में, अब उड़ीसा में बोलिए या दिल्ली में कहिए या यूपी में कहिए, बच्चे इंटरेस्टेड होते हैं। जैसे स्कूल में और कॉलेज में पढ़ते हैं तो उसी समय इंटरेस्टेड तो होते हैं कई बच्चे, not the hundred percent सीखने के लिए। खाली डांस नहीं, म्यूज़िक भी, डांस भी, इंस्ट्रूमेंटल म्यूज़िक या स्पोर्ट्स जो भी है सब सीख रहे हैं। लेकिन जब भी मैं लेक्चर डेमोन्स्ट्रेशन के लिए मैं जाती हूँ स्कूल और कॉलेज में, तो उस समय मैं उनको पूछती हूँ कि आप लोग कुछ सीखते हैं? तो बॉयज़ जो होते हैं ना, बॉयज़ कहते हैं हम तो डांस नहीं सीखते हैं, डांस तो सिर्फ गर्ल्स ही सीखेंगे। हमने कहा क्यों गर्ल्स सीखेंगे? अब देखिए जितने बड़े बड़े जो गुरु हैं तो उन्होंने तो सारे ऑल are mail. हाँ, हमारे गुरु जो है उड़ीसी के गुरु श्री केलुचरण महापात्र, गुरु श्री पंकज चरण दास, हमारे मेरे गुरु गुरु श्री देवप्रसाद दास, गुरु श्री मायाधर राव, सारे मेल है।
जी जी।
एंड then dance कहाँ से शुरुआत हुई? शिव जी से। शिव जी तो मेल है, तो तुम लोग क्यों नहीं सीखोगे? मैंने कहा चलो डांस नहीं सीखा तो कुछ तो कुछ सीखो, म्यूजिक सीखो, इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक सीखो, कुछ भी सीखो। आजकल के बच्चे जब मेरे पास भी आते हैं सीखने के लिए, बच्चों से ज़्यादा मैं पेरेंट्स को ज़्यादा थोड़ा सा बात करती हूँ। पेरेंट्स कहते हैं एडमिशन के लिए आएंगे और पेरेंट्स कहेंगे ये कब परफॉर्म करेगी स्टेज में। मैंने कहा कि देखिए आप स्कूल में डालते हो, पहले प्ले स्कूल में डालते हो, उसके बाद नर्सरी, फिर फर्स्ट स्टैंडर्ड, सेकंड स्टैंडर्ड होते हैं। पहले ए बी सी डी लिखना तो सीख जाए, तो डांस का भी ऐसे फंडामेंटल स्टेपिंग्स तो सीख जाए। उसके बाद आप जब इतना जल्दी करेंगे कि कब उन्होंने परफॉर्म करेंगे, तो बच्चे को तो क्या है साइकोलॉजिकली भी वो सोचेंगे कि क्या हम जब ये नहीं सीखना है हमें गाना डांस सिखा दो, तो सीख नहीं पाएंगे।
तो मैं ये चाहती हूँ कि हमारे बच्चे जो है classical dance, classical music, instrumental music सब सीख रहे हैं। जो नहीं सीखते हैं तो they must be learning you know like hobby के हिसाब से भी सीख रहे होंगे। जो भी करे, जो भी सीखे, जो भी करे, they should be very sincere and dedicated. ये दोनों चीज़ जो पैशन है, पैशन को हम कैसे आगे बढ़ाएंगे, सिंसियरिटी और डेडिकेशन के साथ हम आगे बढ़ाएंगे। जो भी तुम करो अच्छा से करो विथ सिंसियरिटी, इतना मैं उनको बोलना चाहूँगी। वो हर टाइम मैं बोलती हूँ, कुछ ना कुछ करो, खाली पढ़ाई में नहीं होगा, आगे कुछ करो ताकि आगे तुमको it would you know like help you to develop a holistic personality.
आपकी पसंद का कोई फ़िल्मी नगमा हो जाए?
देखिए, मैं क्लासिकल डांसर हूँ और जब मैं डांस करती हूँ मेरे लिए गाना जो और कोई गाते हैं, हम तो अभिनय करते हैं और मैं तो बाथरूम सिंगर हूँ। मेरे को इतना हालांकि पसंद बहुत है, मैं तो सुबह शाम जैसे उठती हूँ मैंने पहले लगा लेती हूँ कोई भी पसंद के गाना।
जी।
वर्डिंग्स तो ज़्यादा याद नहीं रहता, मैं गुनगुना सकती हूँ एक गाइड फिल्म का वहीदा रहमान का जो बहुत ही पसंद मुझे होता है।
जी।
पिया तो से नैना लागे रे, नैना लगे रे, आगे होगा क्या है <laughs> आगे आगे हो अब होगा आगे रे, नैना लगे रे, पिया तो से कैसा लागे रे।
अब आगे रे लागे रे पिया तो से न लाला। गीता जी, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा। आपने काफ़ी अच्छी जानकारी दी, अच्छी बातें बताई और आपका तहे दिल से मैं शुक्रिया करती हूँ।
मुझे भी बहुत ही अच्छा लगा यहाँ पे गुफ्तगू में, मैं पहली बार आई हूँ और मुझे भी बहुत अच्छा लगा और आपके बहुत बहुत धन्यवाद। मैं सबको मेरा नमस्कार।
तो नाजरीन, गुफ्तगू में फ़िलहाल इतना ही। अगले हफ्ते आपसे फिर होगी मुलाकात एक नई शख्सियत के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। आदाब।